Your channel. आज हम बात करेंगे I C eighty five reinsurance में कॉमन क्लॉजेस की, जो कि Insurance कॉन्ट्रैक्ट में यूज होते हैं। देखिए, अभी तक हमने पढ़ लिया है Insurance में reinsurance contract, types of reinsurance, forms of reinsurance, ये सारी वीडियोस इसमें अभी मैंने चैनल पे डाली हुई हैं, आप उनके जाके पढ़ सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि वो कौन से क्लॉज होते हैं जो आप हर Insurance कॉन्ट्रैक्ट में जनरली पाएंगे। तो एक एक करके हम क्लॉजेस के बारे में पढ़ते हैं। ये कुछ कॉमन क्लॉजेस हैं जो Insurance कॉन्ट्रैक्ट में आप किसी भी Insurance एग्रीमेंट में पाएंगे। अब सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे ऑपरेटिव, सबसे पहले ऑपरेटिव क्लॉज की। तो ऑपरेटिव क्लॉज हमारा अदर नेम है उसका कि रीइंश्योरिंग the original risk. कहीं पे ऑपरेटिव क्लॉज लिखा रहेगा तो आपको क्या मतलब है, वहां पे हमारे ओरिजिनल रिस्क को कैसे रीइंश्योर किया गया है ये बताता है। ये क्लियरली हमारे ऑब्लिगेटरी नेचर जो है रीइंश्योरिंग का उसको दर्शाता है। कहने का मतलब कि इंश्योरर अपने आप को बाइंड कर लेता है कि अगर मैंने Insurance किया है तो मुझे उस Insurance एग्रीमेंट के तहत जो प्रीमियम या कंसिडरेशन Insurance कंपनी को देना है वो मुझे उसमें क्लियरली देना है और मैं बाइंडेड हूं। और Insurance रीइंश्योरर मना नहीं कर सकता उस एग्रीमेंट पे। ऑपरेटिव क्लॉज है, मतलब हमें ऑपरेशन उस एग्रीमेंट को ऑपरेटिव रखने के लिए हमें क्या काम करना है, रीइंश्योरर बाइंड कर लेता है कि मुझे वो एक्सेप्ट करना है। मैं ये नहीं कह सकता रीइंश्योरर कि मैं मैंने आपसे ट्रीटी एग्रीमेंट तो कर लिया लेकिन आप जो बिजनेस ला रहे हो मुझे इसमें रिस्क लग रहा है, अब मैं नहीं करूंगा, ऐसा नहीं कर सकता। ऑपरेटिव क्लॉज में क्लियरली मेंशन रहता है कि Insurance एक हमारा ऑब्लिगेटरी नेचर उसका क्लियर सेटअप सेट रहता है। इसके बाद जो प्रीमियम हमारे पास हमारा Insurance कंपनी से Insurance कंपनी को जाएगा उसका मेथड क्या रहेगा, ठीक है, ऑब्लिगेटरी सेशन रहेगा, ठीक है, या कैसे रहेगा, किस मेथड से कितने कितनी लाइंस हमारा आ, हमारे पास Insurance कंपनी के पास रहेंगी और कितनी लाइंस हम आगे Insurance को देंगे, ठीक है, ये सारी चीजें मेंशन रहेंगी। क्या बिजनेस कंपनीज करती हैं वो मेंशन रहेगा। उस Insurance एग्रीमेंट का टेरिटोरियल स्कोप रहेगा, ठीक है, कि उसका टेरिटोरियल स्कोप क्या है। इसके बाद मैक्सिमम लाइबिलिटी रहेगी कि ट्रीटी में अगर मैक्सिमम लाइबिलिटी जो है कितनी रहेगी और नेट रिटेंशन लिमिट क्या रहेगी, ठीक है। और एक क्लॉज में, ऑपरेटिव क्लॉज में मेंशन रहता है कि इंश्योरर ही हमारा सोल जज है जो कॉन्स्टिट्यूट करता है अपने रिस्क को और डिटरमाइन करता है कि उसे कितना रिटेंशन अपने पास रखना है और कितना उसे आगे फॉरवर्ड करना है। तो सबसे पहला क्लॉज, सबसे इंपॉर्टेंट क्लॉज है हमारा ऑपरेटिव क्लॉज। नेक्स्ट हम बात करेंगे हमारे सेकंड क्लॉज की, जो कि है कमेंसमेंट और टर्मिनेशन। तो कमेंसमेंट क्लॉज और टर्मिनेशन क्लॉज, जैसा कि नाम है, क्या सजेस्ट करता होगा, आइए बात करते हैं। कहलाता है ये क्लॉज सिंपली ये बताता है कि हमारा जो रीइंश्योरेंस है वो कब शुरू होगा, किस मैनर में और किस सर्कमस्टेंसेस में उसको टर्मिनेट किया जा सकता है। कहने का मतलब, सपोज कोई एग्रीमेंट है, तो जब आप पॉलिसी खरीदते हैं तो उसमें मोटर, सपोज मोटर Insurance की पॉलिसी है, तो उसमें लिखा रहता है ना कि the motor insurance will start on the in the from the morning of such and such date and it will end on such and such date. तो क्या कहने का मतलब है इसमें? इसमें कहने का मतलब ये है कि वो रीइंश्योरेंस भी एक Insurance ही है, तो रीइंश्योरेंस का कमेंसमेंट वो शुरू कब होगा उसकी डेट, और कब वो खत्म होगा उसकी डेट, प्लस ऐसी कौन से सिचुएशंस हैं जब उसे टर्मिनेट किया जा सकता है। जैसे कि एग्जांपल में हो गया वॉर हो गई आपकी, है ना, एग्जांपल के लिए वॉर हो गई, या नाइंटी डेज का आपका नोटिस पीरियड हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई जिसमें आपका कमेंसमेंट और टर्मिनेशन क्लॉज होता है। अब देखिए इसमें जो वर्डिंग्स होती हैं उसको हम बोलते हैं स्पेसिमेन वर्डिंग, ठीक है। रीइंश्योरेंस में होती है स्पेसिमेन वर्डिंग। अब स्पेसिमेन वर्डिंग में कुछ कुछ चीजें मेंशन रहती हैं, जैसे कि हर पार्टी, दोनों पार्टीज हैं, ठीक है, एक रीइंश्योर्ड और एक रीइंश्योरर, दोनों के पास राइट होना चाहिए कि वो टर्मिनेट कर सके इस एग्रीमेंट को, ठीक है, एक कुछ नोटिस दे के। या अब सपोज कोई पार्टी है वो हम इंसॉल्वेंट हो गई दोनों में से, ठीक है, और अपने डेट्स नहीं दे पा रही, तो वो चीजें मेंशन रहनी चाहिए कि अगर कोई पार्टी है वो इंसॉल्वेंट हो जाती है तो उस उस केस में हमारा पेमेंट कौन देगा, ठीक है, या हमारा कोई चेंज हो जाता है, मटेरियल चेंज है, तो उसके बारे में हमें मेंशन करना पड़ेगा उसमें, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमें उसमें मेंशन करनी पड़ेंगी। ये हमारा क्लॉज होता है कमेंसमेंट और टर्मिनेशन के बारे में, ठीक है। तो जो भी हमारी अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशंस हैं, सर्कमस्टेंसेस हैं, तो हम अपने रीइंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट को कैसे कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। टर्मिनेशन में हम प्रोविजनल नोटिस ऑफ कैंसिलेशन देके कर सकते हैं। एक तरीका होता है कि हमारा notice of cancellation at anniversary date. देखिए कुछ रीइंश्योरर क्या करते हैं, एक प्रैक्टिस बना ले, लेते हैं उसको कि हम अपने एक्सेप्टेंसेस जो हैं उसको एनसीएडी यानी कि notice of cancellation at anniversary date देंगे, ठीक है। अब ये सारी चीजें हमारी होती हैं आ, हमारे सेकंड नंबर के क्लॉज में, जो कि है हमारा कमेंसमेंट और टर्मिनेशन।
नेक्स्ट क्लॉज है हमारा ऑल्टरेशंस। अब ऑल्टरेशन से नाम से ही समझ में आता है कि ऑल्टरेशन का क्या मतलब होता होगा। ऑल्टरेशन मतलब अगर हम अपने रीइंश्योरेंस एग्रीमेंट में कोई चीज हम अमेंडमेंट लाना चाहते हैं तो हम कैसे उस रीइंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में ला सकते हैं। बट ये ऑल्टरेशंस हम कैसे ला सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल कॉन्सेंट से। ऐसा नहीं होगा कि रीइंश्योरेंस कंपनी या Insurance कंपनी अपनी मर्जी से किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में चेंजेस, देखिए जब कोई आप कॉन्ट्रैक्ट में आ जाते हो तो वो लीगली बाइंडिंग चीज हो जाती है। अब लीगली बाइंडिंग चीज के लिए आपको म्यूचुअल कॉन्सेंट की जरूरत होती है। तो म्यूचुअल कॉन्सेंट में पॉसिबिलिटी अगर कोई भी ढूंढनी है अमेंडमेंट की तो दोनों पार्टीज के कंसेंट की जरूरत है और एक अडेंडम अडेंडम पॉलिसी निकाली जाती है। अडेंडम आपका जैसे कॉरिजेंडम निकाला जाता है वैसे ही इसमें अडेंडम बोलते हैं उसको, अडेंडम निकाला जाता है और वो एक इंटीग्रल पार्ट हो जाता है हमारी पॉलिसी का और Insurance पॉलिसी का, और बाइंडिंग होता है दोनों पार्टियों में। अब कोई एग्रीमेंट है वो किसी भी टाइम में उसके ड्यूरिंग the time वो वैलिड है कॉन्ट्रैक्ट, उस ड्यूरेशन में कभी भी हम किसी एग्रीमेंट को ऑल्टर कर सकते हैं। बस उसकी एकमात्र कंडीशन है कि वो ऑल्टर होगा सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल कॉन्सेंट से, ठीक है, मतलब दोनों पार्टीज का एग्री होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट क्लॉज है हमारा इंसॉल्वेंसी ऑफ अदर इंश्योरर। अब अदर इंश्योरर्स की वजह से हमारे दूसरे री इंश्योरर की लायबिलिटी नहीं बढ़ेगी, इस क्लॉज का ये मतलब है। कहने का मतलब क्या हुआ, सपोज एक कंपनी थी ए, जो कि एक Insurance कंपनी थी, उसने अपना री Insurance करवा रखा था चार कंपनियों से। अब इन चार कंपनियों बी, सी, डी और ई, अब बी कंपनी फेलियर हो गई। अब बी अगर फेल हो जाएगी और क्लेम की कंडीशन में बी का जो क्लेम होगा जो कि री Insurance से वसूलना था वो C C company, D company और ई कंपनी मिलकर थोड़ी ना देंगी। तो ये कहां मेंशन होता है, ये इस क्लॉज में मेंशन होता है, इंसॉल्वेंसी ऑफ अदर री इंश्योरर। मतलब अगर कोई री इंश्योरर फेल हो जाता है, इंसॉल्वेंट हो जाता है, उस कंडीशन में बाकी री Insurance कंपनियां उस पर्टिकुलर इंसॉल्वेंट री इंश्योरर का लॉस की भरपाई नहीं करेंगी। ये कौन सा क्लॉज हुआ हमारा, insolvency of other reinsurers. Next है हमारा clause access to records inspection by reinsurer. इसका क्या मतलब हुआ भाई, सिंपल सी बात है, एक्सेस टू रिकॉर्ड्स का मतलब क्या हुआ, इसका इंटेंशन क्या हुआ इस क्लॉज का, इस इसका इंटेंशन हुआ इस क्लॉज का कि री इंश्योरर के पास राइट हो कि वो अप, हमारे इंश्योरर की किसी भी बुक को, है ना, जो आ, किसी भी बुक को या रिकॉर्ड को जो कि उस बिजनेस, जिस बिजनेस को री Insurance दिया है उस री Insurance कंपनी ने, उसका इंस्पेक्शन कर सके। और उसका इंस्पेक्शन जब वो करेगा तो एक्सपेंस जो भी लगेगा वो किसके ऊपर आएगा, री इंश्योरर के ऊपर आएगा, ठीक है। और नॉर्मल ऑफिस आवर्स में ही वो इंस्पेक्शन हो सकता है और राइट उसके पास होती है कि अगर उसे कोई भी इशू आता है तो वो अपने आ, मतलब कोई भी एम्बिग्विटी मिलती है तो अपना रिप्रेजेंटेटिव रख के वो आर्बिट्रेशन या डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में मैकेनिज्म में जा सकता है। तो ये हमारा हो गया access to record inspection by reinsurance reinsurer, ठीक है। री इंश्योरर कभी भी हमारा Insurance कंपनी का रिकॉर्ड की चेकिंग कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एरर्स एंड ओमिशंस। एरर्स और ओमिशंस की, जो कि एक सेफ्टी डिवाइस भी होता है, उसकी बात हम करते हैं। Errors and omissions, errors and omission से बताता है कि इस क्लॉज में ये मेंशन रहता है कि अगर कोई पॉलिसी में कोई भी ऐसी चीज है जो छूट गई है गलतीवश, भूलवश, है ना, तो उसको हम ऐड कर सकें। ये एक ऐसा डिवाइस है, इसलिए इसको सेफ्टी डिवाइस भी बोलते हैं। अगर अगर Insurance कंपनी से पॉलिसी बनाते समय कोई इशू रह गया, कोई कोई चीज रह गई, तो वो हम इसमें एरर्स एंड ओमिशंस में, डिलेज में सारी चीजें हम कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो एक सेफ्टी डिवाइस की तरह वर्क करता है। Intermediary is brokers role. अब ब्रोकर्स रोल में क्या करता है, ब्रोकर रोल में देखिए, ब्रोकर रोल बहुत ईजी है। बिजनेस जो आता है वो कैसे आता है, बिजनेस हमारा आता है इंटरमीडियरीज के थ्रू, ब्रोकर्स के थ्रू। तो अगर ब्रोकर ने, ब्रोकर को क्या Insurance कंपनी क्या करती है, अपना राइट दे के रखती है, ठीक है, अटॉर्नी दे के रखती है कि मेरे बिहाफ पे आप जाइए, पॉलिसी इशू करवा लीजिए और पेमेंट रिसीव कर लीजिए, पेमेंट आप पेमेंट दे दीजिए। तो ये सारी चीजें क्या करती हैं, ब्रोकर का क्या रोल है, क्या आ, क्या पेमेंट जो ब्रोकर को मैं दे दूंगा तो ब्रोकर का पेमेंट रिसीव्ड माना जाएगा या नहीं, या मैं कमीशन ब्रोकर को दूंगा तो वो मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी, या अगर मैं मैंने आ, मतलब वो वो सारी चीजें मेंशन रहती हैं कि ब्रोकर का क्या रोल है, ठीक है, क्या ब्रोकर एलिजिबल है पेमेंट्स रिसीव करने के लिए, पेमेंट देने के लिए। तो ये सारी चीजें हमारे किस क्लॉज में रहती हैं, इंटरमीडियरीज में। आर्बिट्रेशन क्लॉज इजी है। आर्बिट्रेशन मतलब द्विपक्षीय, मतलब दो लोगों के बीच में अगर मध्यस्थता का काम करके आर्बिट्रेशन, आर्बिट्रेटर्स होते हैं जो कि अपॉइंट किए जाते हैं, दो कंपनीज अपने अपने आर्बिट्रेटर्स अपॉइंट करती हैं और दोनों लोग मिलके एक निर्णय पर आते हैं और इशू को रिजॉल्व करते हैं, ठीक है। उस इशू को रिजॉल्व करते हैं तो हमारी कोर्ट का टाइम बचता है, ठीक है। ये हमारा क्लॉज है जिसमें हम आर्बिट्रेशन की बात करते हैं, ठीक है। अगर दोनों आर्बिट्रेटर्स जो कि कंपनी ए और कंपनी बी ने सेटअप किए हैं, अगर वो आपस में भी एग्रीड नहीं है तो क्या होगा, एक अंपायर रखा जाएगा और वो अंपायर फिर क्या करेगा, वो अंपायर हमारा जो इशू को रिजॉल्व करने में काम करेगा। अब वो अंपायर कैसे डिसाइड किया जाएगा, वो म्यूचुअली एग्रीड किया जाएगा, राइटिंग में लिया जाएगा दोनों कंपनी से, और तब हमारा अंपायर रखा जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है सेट ऑफ क्लॉज। तो सेट ऑफ क्लॉज क्या करता है, सेट ऑफ क्लॉज हमारा परमिट करता है भाई कि हर पार्टी, ठीक है, री Insurance एग्रीमेंट में इस क्लॉज से ये पता चलती है ईच पार्टी हमारा कितना अमाउंट पेएबल हो सकता है पेमेंट करने से पहले, तो उसको कैसे सेट ऑफ करना है, ठीक है। देखो अगर अगर आप सेट ऑफ नहीं कर रहे हो या पेमेंट ज्यादा कर रहे हो तो क्या प्रॉब्लम आएगी, हमारी कंपनीज के ऊपर इंसॉल्वेंसी का खतरा बढ़ सकता है, ठीक है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि नेट सेटलमेंट हमारा होता रहे और बिजनेस का जो फ्लो है उधारी पे ना चले ज्यादा, सेट ऑफ होता रहे, काम बढ़ता रहे आगे, है ना। तो ये सारी चीजें हमारा आ, ये इंपॉर्टेंट क्लॉज है, one of the most important clause है सेट ऑफ क्लॉज। तो सेट ऑफ में हमारी चीजें इसके बारे में मैं आपका न्यूमेरिकल्स भी अगर होंगे तो मैं कराऊंगा, ठीक है। सेट ऑफ क्लॉज पे क्वेश्चन आया हुआ है, दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चंस आए थे कि सेट ऑफ क्लॉज क्या करता है, तो इसका आंसर है कि to facilitate the net settlement. ऐसे डायरेक्टली पूछा गया था कि सेट ऑफ क्लॉज कब काम आता है, तो नेट सेटलमेंट में काम आता है, ठीक है। और कब हमारा अनपेड अनपेड रहता है, कब पेड रहता है, वो सारी चीजें आएंगी। मैं इस पे क्वेश्चन जब एम सी क्यू कराऊंगा तो और बेटर तरीके से इसको समझाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा clause accounting clause. Accounting clause क्या कहता है, देखिए अकाउंटिंग क्लॉज बहुत आसान है। बिजनेस जो होता है हमारा अंडरराइटिंग ईयर बेसिस पे होता है और हम उसका क्लेम पेमेंट किसी और, बिजनेस आता किसी साल है और पेमेंट किसी और साल करते हैं, तो उसकी जो अकाउंटिंग है वो हमें ध्यान रखनी पड़ती है। और ये क्लॉज इंपॉर्टेंट कब हो जाता है, इंपॉर्टेंट तब हो जाता है जब हमें ये देखना है कि भाई अकाउंटिंग पीरियड कब खत्म हो रहा है और हमने अपने रीइंश्योरेंस को कब रिपोर्टिंग करी, क्या कोई स्पेशल प्रोविजन है कि हम अपना जो अकाउंट्स हैं उनको अंडरराइटिंग ईयर बेसिस में कर सकें, ठीक है। तो ये सारी चीजें अकाउंटिंग क्लॉज बेसिकली हमारा री Insurance अकाउंटिंग में जो बिजनेस है वो किसी एक महीने आ जाता है, सपोज जनवरी में आ जाता है। अगर कोई बिजनेस जनवरी में आता है तो उस साल जनवरी, फरवरी, मार्च, ये तीन महीने वो करंट फाइनेंशियल ईयर में काउंट होते हैं और अप्रैल आगे दिसंबर तक वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में काउंट होते हैं। तो वो सारी चीजें हमें अकाउंटिंग क्लॉज के थ्रू पता चलती है कि वो पूरा बिजनेस बुक होगा कि कैसे बुक होगा, ठीक है, एक्सपायर्ड प्रीमियम, वो सारी चीजें। नेक्स्ट हमारा करेंसी क्लॉज। करेंसी क्लॉज ये बताता है कि अगर हमारे पास पैसा किसी भी पॉलिसी में हम पैसा जो ले रहे हैं वो किस करेंसी में लेंगे, ये हमारा करेंसी क्लॉज में मेंशन रहता है, ठीक है, कि डोमेस्टिक में उसे डिफाइन करना है या हमें डिफाइन करना है फॉरेन करेंसी में। सपोज देखिए इंडिया का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो ज्यादा क्यों है, क्योंकि हम सारे पेमेंट्स जो है वो डॉलर में करते हैं। अब डॉलर का जो वो है एक्सचेंज रेट है वो काफी हाई होता रहता है, बढ़ते रहता है, तो वो सारी चीजें हमें अफेक्ट करती है, लेकिन हम उसे चेंज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमारा जो भी एग्रीमेंट है उसमें हमारा करेंसी क्लॉज मेंशन्ड है कि हम सारे पेमेंट कैसे करेंगे, करेंसी हमारी फॉरेन करेंसी या डॉलर में करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए जब एग्रीमेंट में करेंसी क्लॉज मेंशन्ड है तो उसमें हमें पहले ही डिसाइड करना पड़ता है, ये सो, ना सोचते हुए कि करेंसी भागेगी या गिरेगी, हमें मेंशन करना पड़ता है कि किस में हम करेंगे। जब एक कंट्री बहुत सारे फॉरेन करेंसीज में डील करता है तो उसे एक मानक करेंसी, स्टैंडर्ड करेंसी डिसाइड करनी पड़ती है कि मैं डॉलर में चेंज करूंगा, ठीक है, या मैं यूरो में करूंगा, ये हमें हमारे करेंसी क्लॉज में मेंशन करना पड़ता है। नेक्स्ट है हमारा क्लॉज जो है लॉस एडवाइस और अकाउंटिंग ऑफ लॉसेस। ये दो हज़ार सत्रह में इसमें क्वेश्चन बना था, करेंसी क्लॉज पे भी दो क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। और मैं सारे क्वेश्चंस तो कराऊंगा ही, जो आए थे वो सारे क्वेश्चंस में जो आते हैं, जो आए थे और जो आने की संभावना रखते हैं, क्योंकि देखिए री Insurance अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बुक है, चालीस मार्क्स लेती है, क्रेडिट पॉइंट्स चालीस हैं इसके, और मैं समझता हूँ ये one of the most important plus difficult subjects हो जाता है, क्योंकि सारी चीजें आपको लगेंगी कि मुझे आती है, ये तो बहुत आसान है, लेकिन क्वेश्चंस जब जब तक आप क्वेश्चंस नहीं पढ़ते करेंगे आप इसे सही से कर नहीं पाएंगे। तो नेक्स्ट हम हमारा क्लॉज है लॉस एडवाइस और अकाउंटिंग ऑफ लॉसेस। तो लॉसेस को हमें कैसे डेबिट करना है, लॉसेस जो होंगे हमारे नॉर्मली कहाँ डेबिट होंगे, री इंश्योरर के डेबिटेड किए जाएंगे री इंश्योरर में के अकाउंट में, और अगर इंडिविजुअल लॉस एग्रीड हमारे सम इंश्योर्ड से ज्यादा हो रहा है तो सीडिंग इंश्योरर हमारा इमीडिएट सेटलमेंट में जा सकता है री इंश्योरर के, कि भाई अपना जो लॉस है, कैश लॉस रिक्वेस्ट है, भेज के तुरंत इसे सॉल्व करो, ठीक है। और एडवाइजेज में हमारा कि एडवाइस हमें री इंश्योरर को दी जाती है कि अगर कोई लॉस हमारा एग्रीड अमाउंट तक पहुंच गया, ठीक है, तो तुरंत उसका सेटलमेंट करे, वेट मत करे कि वो कैश लॉस रिक्वेस्ट सेंड करे। तो मतलब सेंड करने की नहीं, अगर उसे उस पर रिपोर्टिंग कर दी गई है तो वेट मत करे, उसको रिजॉल्व करे, मतलब पेमेंट करे। तो ये सारी चीज़ें हमारी लॉस एडवाइजर्स और अकाउंटिंग क्लॉजेज में मेंशन रहती हैं। दो हज़ार सत्रह में इस पे भी क्वेश्चन आया था, कैश लॉस रिक्वेस्ट पे आया था, ठीक है, तो वो मैं डिस्कस करूंगा सेपरेटली। I think आज के लिए काफ़ी लंबा वीडियो बन गया है एंड uh, अगर इसमें कोई भी डाउट आपको है तो प्लीज़ uh, आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बता सकते हैं, मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। हालांकि जब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा तो मैं एक एक चीज़ फिर से कवर करूंगा और अच्छे से उसको आपको समझाते हुए करूंगा, ठीक है। Thank you for watching, please subscribe the channel and keep sharing. Thank you.